नमस्कार, श्रीमद् Valmiki Ramayan अखंड पाठ में स्वागत करती हूँ आप सबका। आज का हमारा सर्ग है चतुर्विंशत्यधिक शततमः सर्ग। आज के सर्ग में है श्री राम का भरद्वाज आश्रम पर उतरकर महर्षि से मिलना और उनसे वर प्राप्त करना। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। पूर्णे चतुर्दशे वर्षे पञ्चम्यां लक्ष्मणाग्रजः भरद्वाजाश्रमं प्राप्य ववन्दे नियतो मुनिं। सोपृच्छदभिवाद्यैनं भरद्वाजं तपोधनं। शृणोषि कच्चिद् भगवन् सुभिक्षा नामयं पुरे। कच्चित् स युक्तो भरतो जीवन्त्यपि च मातरः। एवमुक्तस्तु रामेण भरद्वाजो महामुनिः प्रत्युवाच रघुश्रेष्ठं स्मितपूर्वं प्रहृष्टवत्। आज्ञावशत्वे भरतो जटिलस्त्वां प्रतीक्षते। पादुके ते पुरस्कृत्य सर्वं च कुशलं गृहे। तो श्री रामचंद्र जी ने चौदहवां वर्ष पूर्ण होने पर पंचमी तिथि को भरद्वाज आश्रम में पहुंचकर मन को वश में रखते हुए मुनि को प्रणाम किया। तपस्या के धनी भरद्वाज मुनि को प्रणाम करके श्री राम ने उनसे पूछा, भगवान, आपने अयोध्यापुरी के विषय में भी कुछ सुना है? वहाँ सुकाल और कुशल मंगल तो है ना? भरत प्रजा पालन में तत्पर तो रहते हैं ना? मेरी माताएँ जीवित तो हैं ना? तो श्री रामचंद्र जी के इस प्रकार पूछने पर महामुनि भरद्वाज ने मुस्कुराकर उन रघुश्रेष्ठ श्री राम से प्रसन्नता पूर्वक कहा, रघुनंदन, भरत आपकी आज्ञा के अधीन है। वे जटा बढ़ाए आपके आगमन की प्रतीक्षा करते हैं। आपके चरण पादुकाओं को सामने रखकर सारा कार्य करते हैं। आपके घर पर और नगर में भी सब कुशल है। त्वां पुरा चीरवसनं प्रविशन्तं महावनं स्त्रीतृतीयं च्युतं राज्यात् धर्मकामं च केवलम्। पदातिं त्यक्तसर्वस्वं पितृनिर्देशकारिणं सर्वभोगैः परित्यक्तं सर्व स्वर्गच्युतमिवामरम्। दृष्ट्वा तु करुणां पूर्वं ममासीत् कैकेयी वचने युक्तं वन्यमूलफलाशिनम्। साम्प्रतं तु समृद्धार्थ समित्रगणबान्धवं समीक्ष्य विजितारिं च ममाभूत प्रीतिरुत्तमा। सर्वं च सुखदुःखं ते विदितं मम राघव। यत्त्वया विपुलं प्राप्तं जनस्थाननिवासिना। ब्राह्मणार्थे नियुक्तस्य रक्षतः सर्वतापसान्। रावणेन हृता भार्या बभूवेयम् अनिंदिता। आगे कहते हैं श्री राम से वे कि पहले जब आप महान वन की यात्रा कर रहे थे, उस समय आपने चीर वस्त्र धारण कर रखा था और आप दोनों भाइयों के साथ तीसरी केवल आपकी स्त्री थी। आप राज्य से वंचित किए गए थे और केवल धर्म पालन की इच्छा मन में ले सर्वस्व त्याग कर पिता की आज्ञा का पालन करने के लिए पैदल ही जा रहे थे। सारे भोगों से दूर हो स्वर्ग से भूतल पर गिरे हुए देवता के समान जान पड़ते थे। हे शत्रु विजयी वीर, आप कैकेयी के आदेश के पालन में तत्पर हो जंगली फल मूल का आहार करते थे। उस समय आपको देखकर मेरे मन में बड़ी करुणा हुई थी, परंतु इस समय तो सारी स्थिति ही बदल गई है। आप शत्रु पर विजय प्राप्त कर सफल मनोरथ हो मित्रों तथा बांधवों के साथ लौट रहे हैं। इस रूप में आपको देखकर मुझे बड़ा सुख मिला, मुझे बहुत प्रसन्नता हुई। हे रघुवीर, आपने जनस्थान में रहकर जो विपुल सुख दुख उठाए हैं वे सब मुझे मालूम हैं। वहां रहकर आप ब्राह्मणों के कार्य में संलग्न हो समस्त तपस्वी मुनियों की रक्षा करते थे। उस समय रावण आपकी इन सती साध्वी भार्या को हर ले गया था। मारीच दर्शनम चैव सीतोन्मथनमेव च कबन्ध दर्शनम चैव पम्पाभिगमनं तथा। सुग्रीवेण च ते सख्यं यत्र वाली हतस्त्वया। मार्गणं चैव वैदेह्याः कर्म वातात्मजस्य च।
विदितायां च वैदेह्यां नलसेतुर्यथा कृतः यथा चादीपिता लङ्का प्रहृष्टैर्हरियूथपैः। स पुत्रबान्धवामात्यः सबलः सह वाहनः यथा च निहतः सङ्ख्ये रावणो बलदर्पितः। यथा च निहते तस्मिन् रावणे देवकण्टके समागमश्च त्रिदशैर्यथा दत्तश्च ते वरः। सर्वं ममैतद्विदितं तपसा धर्मवत्सल सम्पतन्ति च मे शिष्याः प्रवृत्त्याख्याः पुरीमितः। अहमप्यत्र ते दद्मे वरं शस्त्रभृतां वर। अर्घ्यं प्रतिगृहाणेदमयोध्यां श्वो गमिष्यसि। आगे कहते हैं वे श्री राम से कि हे धर्मवत्सल, मारीच का कपट मृग के रूप में दिखाई देना, सीता का बलपूर्वक अपहरण होना, इनकी खोज करते समय आपके मार्ग में कबंध का मिलना, आपका पंपा सरोवर के तट पर जाना, सुग्रीव के साथ आपकी मैत्री का होना, आपके हाथ से बाली का मारा जाना, सीता की खोज, पवन पुत्र हनुमान का अद्भुत कर्म, सीता का पता लग जाने पर नल के द्वारा समुद्र पर सेतु का निर्माण, हर्ष और उत्साह से भरे हुए वानर यूथपतियों द्वारा लंकापुरी का दहन, पुत्र बंधु मंत्री सेना और सवारियों सहित बलाभिमानी रावण का आपके द्वारा युद्ध में वध होना, उस देवकंटक रावण के मारे जाने पर देवताओं के साथ आपका समागम होना तथा उनका आपको वर देना, ये सारी बातें मुझे तप के प्रभाव से ज्ञात हैं। मेरे प्रवृत्ति नामक शिष्य यहाँ से अयोध्यापुरी को जाते रहते हैं, अतः मुझे वहाँ का वृत्तांत मालूम होता रहता है। शस्त्रधारियों में श्रेष्ठ है श्री राम, यहाँ मैं भी आपको एक वर देता हूँ, आपकी जो इच्छा हो उसे मांग लें। आज मेरा अर्घ्य और आतिथ्य सत्कार ग्रहण करें, कल सवेरे अयोध्या को जाइएगा। तस्य तच्छिरसा वाक्यं प्रतिगृह्य नृपात्मजः बाढमित्येव संहृष्टः वरमयाचत। अकालफलिनो वृक्षाः सर्वे चापि मधुस्रवाः। फलान्यमृतगन्धीनि बहूनि विविधानि च। भवन्तु मार्गे भगवन्नयोध्यां प्रति गच्छतः तथेति च प्रतिज्ञाते वचनात् समनन्तरम्। अभवन् पादपास्तत्र स्वर्गपादपसन्निभाः निष्फलाः फलिनश्चासन् विपुष्पाः पुष्पशालिनः। शुष्काः समग्रपत्रास्ते नगाश्चैव मधुस्रवाः। सर्वतो योजनास्तिस्रो गच्छतां भवंस्तदा। ततः प्रहृष्टाः प्लवगर्षभास्ते बहूनि दिव्यानि फलानि चैव। कामादुपाश्नन्ति सहस्रशस्ते मुदान्विताः स्वर्गजितो यथैव।
तो भरद्वाज मुनि के उस वचन को शिरोधार्य करके हर्ष से भरे हुए श्रीमान राजकुमार श्री राम ने कहा, बहुत अच्छा। फिर उन्होंने उनसे यह वर मांगा, भगवान यहाँ से अयोध्या जाते समय मार्ग के सब वृक्षों में समय न होने पर भी फल उत्पन्न हो जाएं और वे सब के सब मधु की धारा टपकाने वाले हों, उनमें नाना प्रकार के बहुत से अमृतोपम सुगंधित फल लग जाए। तो भरद्वाज जी ने कहा, ऐसा ही होगा। उनके इस प्रकार प्रतिज्ञा करते ही, उनकी उस वाणी निकलते ही तत्काल वहाँ के सारे वृक्ष स्वर्गीय वृक्षों के समान हो गए। जिनमें फल नहीं थे उनमें फल आ गए, जिनमें फूल नहीं थे वे फूलों से सुशोभित होने लगे। सूखे हुए वृक्षों में भी हरे हरे पत्ते निकल आए और सभी वृक्ष मधु की धारा बहाने लगे। अयोध्या जाने का जो मार्ग था उसके आसपास तीन योजन तक के वृक्ष ऐसे ही हो गए। फिर तो वे सहस्रों श्रेष्ठ वानर हर्ष से भरकर स्वर्गवासी देवताओं के समान अपनी रुचि के अनुसार प्रसन्नता पूर्वक उन बहुसंख्यक दिव्य फलों का आस्वादन करने लगे। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के युद्धकांड में 124वां सर्ग यहाँ पर पूर्ण होता है। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदिकाव्ये युद्धकांडे चतुर्विंशत्यधिकशततमः सर्गः। ॐ श्री सीतारामचन्द्राभ्यां नमः।